Hello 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 everybody, Mularam Chaudhary here. Okay, so everyone, Mularam Chaudhary from IIT Kanpur and आज का जो अपना सेशन रहेगा uh, वो अपना एडवांस प्रॉब्लम्स इन Mathematics करके अपन आज एक सेशन रखेंगे, जिसमें मैं कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। और uh, हमारी ये जो सीरीज है वो टॉपिक वाइज आपके सामने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आएगी और उन क्वेश्चंस का जो सॉल्यूशन है वो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। आज का जो टॉपिक है वो अपना फंक्शंस है और जो फंक्शंस वाला टॉपिक है उसका Session 1 है। इसके ऊपर अपन कुछ प्रॉब्लम्स है वो डिस्कस करते हैं। चलो, इन सेशंस को देखने के लिए आपको फंक्शन का जो थियरी है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए और कुछ कुछ जो भी क्वेश्चन में थ्योरी यूज होगी वो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। फिर भी एक बार आप अपने जो भी कोचिंग के नोट्स या कैसे भी आप इसकी थियरी है वो अच्छे से क्लियर कर लें। Okay, so the first question is, first question says कि what is the range of this function. Okay, इस फंक्शन को थोड़ा देखेंगे। ये एक लॉगरिथमिक फंक्शन भी है, बीच में ट्रिग्नोमेट्री भी है और चलो मैंने यहाँ पर साइड में इसका आंसर भी लिखा हुआ है। अपन इस आ, जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने का ट्राई करते हैं। तो देखो, लॉग, लॉग की जितनी भी प्रॉपर्टीज आपने बच्चों पढ़ी है अब तक, आपने वो देखा है कि लॉग की प्रॉपर्टीज में यहाँ कुछ ए लिखा होता है, यहाँ कुछ बी लिखा होता है। इसको अपन आर्गुमेंट बोलते हैं, इसको अपन बेस बोलते हैं। और लॉग की जितनी भी प्रॉपर्टीज है उनमें बेस का इक्वल होना बहुत जरूरी है। बेस को इक्वल करने का अपन ट्राई करते हैं और उसके बाद अपन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं तो अपनी जो लॉग की प्रॉपर्टीज है वो लग जाती है। तो यहाँ पे अपना सबसे पहला अटेम्प्ट वही होगा कि ये जो भी पूरा फंक्शन है उसको इक्वल बेस के लॉग में अपन कन्वर्ट कर लें। तो देखो यहाँ पर ये मुझे लॉग के बेस में रूट टू दिख रहा है, यहाँ पर लॉग के बेस में टू दिख रहा है और यहाँ पर ये एक सिंपल नंबर टू लिखा हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले तो इनको हैंडल करते हैं। तो आपको पता है कि जैसे लॉग की प्रॉपर्टी होती है, लॉग ए की पावर m, आर्गुमेंट की पावर m हो एंड बी की पावर n, यानी जो बेस है उसकी पावर n हो, तो वो होता है m upon n log a to the base b, है ना। तो यहाँ पे जैसे इसका क्या मतलब है, जैसे आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है लॉग, यहाँ पे कुछ भी लिखा है और यहाँ पर रूट टू लिखा हुआ है ये, है ना। तो इसका मतलब मैं यहाँ पे कर सकता हूँ, ये इसका आर्गुमेंट है, ये लिखा हुआ है एक्चुअली टू की पावर वन अपॉन टू, टू की पावर वन अपॉन टू लिखा हुआ है ना ये। तो इस वाली प्रॉपर्टी का यूज करके अपन ये कर सकते हैं कि लॉग, ये यहाँ पर आर्गुमेंट में कुछ भी है, यहाँ बेस टू आ जाएगा और ये जो पावर है वो आगे आ जाएगी, लेकिन किसकी फॉर्म में, डिनोमिनेटर की फॉर्म में। तो one upon one upon two, तो इफेक्टिवली ये बन जाएगा two times log और यहाँ पर आर्गुमेंट है और ये बेस टू हो जाएगा। तो ठीक है, इसको मैं लॉग टू के टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकता हूँ। ठीक है, अब ये नंबर टू लिखा हुआ है तो टू को तो कुछ नहीं है, आप इसमें इसको आप लिख सकते हो लॉग टू और यहाँ पे लिख सकते हो आप टू का स्क्वायर। ठीक है, तो टू का स्क्वायर कितना हो गया, टू का स्क्वायर कितना, फोर हो गया। तो अपने को पता है ये टू पावर आगे आ जाएगी, लॉग टू बेस पे टू वन हो जाएगा। तो इसका मतलब मैं टू को I can write log four to the base two. ये क्यों किया गया, आप सोचेंगे यार ये सब क्या सिखाया जा रहा है, लेकिन आ, बहुत सारे बच्चों को इनमें भी कंफ्यूजन रहता है। I have seen in my classes. तो सबसे पहले अब हमने ये देख लिया कि इस फंक्शन के साथ आपको डील कैसे करना है, तो इसकी डीलिंग आपको क्लियर हो गई। अब यदि इसकी डीलिंग क्लियर हो गई है तो अपन इसका आगे का जो पोर्शन है वो अपन क्लियर करते हैं। तो for that I need to erase this whole portion. Okay, तो इसमें यहाँ तक I hope आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब ये लॉगरिथमिक फंक्शन है, लॉग के अंदर लॉग है, उसके अंदर आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, यानी ये ले देकर ये आपका एक कंपोजिट फंक्शन है। और कंपोजिट फंक्शन की रेंज वगैरह निकालने के लिए आप क्या करते हो, क्या करते हो भाई, अंदर जो भी फंक्शन है, जैसे आपको किसी भी कंपोजिट फंक्शन की आपको रेंज निकालनी है मान लो, तो आप क्या करो, जैसे एफ ऑफ जी एक्स का आपको रेंज निकालना है, ये आपका काम है। तो आप क्या करो, सबसे पहले आप जो फर्स्ट स्टेप है, जो स्टेप वन है, वो है कि find range of g x, find range of g x. G x का रेंज फाइंड आउट करो भाई, जी एक्स कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है। अब जी एक्स का जो रेंज होगा, यानी जो जी एक्स की जो आउटपुट होंगे वही तो मेरे एफ के इनपुट होंगे। Is that clear? अब जो जी एक्स की जो रेंज आ गई है, स्टेप टू पे आप क्या करो, स्टेप टू में आपको करना है कि analyse f in the range of g x. I think इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यानी एफ को क्या क्या इनपुट मिल रहा है, जो जी की रेंज होगी, और उस, उसी सेट में आप इस सेट, इसी में आप इस फंक्शन एफ को एनालाइज कर लीजिए और आपको इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो मिल जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ इसमें किसी प्रकार का कोई टेंशन आपको नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलो भाई, तो इस काफ़ी कुछ बोल दिया है। और रेंज फाइंड करने के लिए आपको सबसे पहले डोमेन का तो पता होना ही चाहिए। भाई डोमेन का पता नहीं होगा तो आप रेंज कैसे फाइंड आउट करोगे। तो सबसे पहले तो मैं इस फंक्शन को मॉडिफाइड रूप में लिखता हूँ और मॉडिफाइड फॉर्म में लिख करके मैं इसकी डोमेन निकालूंगा सबसे पहले तो। ठीक है, so I will write I write f of x is equal to, ये मैंने क्या बताया था, रूट टू है, तो, तो रूट टू का मतलब है कि वो टू आगे आ जाएगा, तो two log two, okay, and ये टू है तो इसको आप लिख लो लॉग टू बेस पे फोर, और माइनस ये लिख लो आप लॉग टू, और ये आ जाएगा आपका sixteen sine square x plus one. All right, अब देखो इन दोनों का बेस इक्वल हो गया, तो log a minus log b क्या हो जाएगा, log of a upon b. So you can write it as two log base पे टू है और इसमें आ जाएगा log बेस पे टू, और इसका जो आर्गुमेंट बन जाएगा वो बन जाएगा four upon sixteen sine square x plus one. ये बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? बिल्कुल। तो ये इफेक्टिवली आपके सामने एफ एक्स आ गया। ओके, अब ये एफ एक्स आ गया भाई। अब ये अपन यहाँ से इसका, अ, डोमेन भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपके यहाँ पे डोमेन निकाल देता हूँ इस फंक्शन का, ठीक है। डोमेन निकालना वेरी इजी, कोई ज़्यादा बड़ा मुद्दा नहीं है। तो देखो भाई लॉग रूट टू है, ये तो कोई दिक्कत नहीं, या इसका जो बेस है वो तो डिफाइंड है, रूट टू है, डिफाइंड है भाई। लॉग डिफाइन कब होता है? जब उसका बेस वन के इक्वल ना हो और पॉजिटिव हो, ठीक है, बिल्कुल वन के इक्वल नहीं, पॉजिटिव है। अब इस लॉग को डिफाइन होने के लिए अब चलो अंदर वाला जो लॉग है वो क्या लिखा हुआ है, sixteen sine square x plus one. अंदर वाले लॉग को यदि मुझे डिफाइन करना है तो जो sixteen sine square x plus one है वो पॉजिटिव होना चाहिए। तो वो तो हमेशा पॉजिटिव होगा ही यार, क्योंकि साइन एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ होती है, माइनस वन टू वन। तो साइन स्क्वायर एक्स क्या होगा, जीरो से वन में, ऊपर से सिक्सटीन से मल्टीप्लाई भी कर दिया है प्लस वन भी कर दिया है, तो ये तो ऑलवेज पॉजिटिव है, इसका मतलब एक्स बिलोंग्स टू आर, तो इस अंदर वाले को तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब यानी जो बाहर वाला लॉग है उसको डिफाइन करने के लिए मेरा जो टू माइनस लॉग टू है और इसमें जो sixteen sine square x plus one है, ये जो लॉग का, ये जो बाहर वाला लॉग है इसका पूरा आर्ग्यूमेंट है, ये जो पूरा आर्ग्यूमेंट है वो क्या होना चाहिए, ये आर्ग्यूमेंट मेरा पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। तो इसको आप रीअरेंज करके लिखो थोड़ा, तो इसका रीअरेंजमेंट हो जाएगा लॉग टू और log two sixteen sine square x plus one and lesser than two, right, less than two हो जाएगा, ओके फाइन। और अब इसको लॉग का मैं एंटी लॉग जब लूँगा तो अब ये लॉग क्या है, बेस वन से बड़ा है। आई होप ये सारी लॉग की प्रॉपर्टीज आपको क्लियर हो गई है ना। मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया है, मैं इसको इस साइड ले गया तो ये प्लस हो गया, तो ये लेस देन टू आ गया, ओके। अब अपने को पता है कि लॉग की प्रॉपर्टीज एक बार मैं और लिख देता हूँ, जैसे log a to the base b is greater than c. इस इनइक्वलिटी का मीनिंग क्या होता है? This implies a is greater than b to the power c, और इसका मतलब ये भी हो सकता है a is less than b की पावर सी। ये किस पे डिपेंड करता है? ये बेस पे डिपेंड करता है। यदि बेस आपका एक से बड़ा है और यदि बेस आपका जीरो से वन में है, है ना, बेस यदि एक से बड़ा है तब इनइक्वलिटी सेम ही रहेगी, और यदि बेस जीरो और वन में है तब आपकी इनके बीच की इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी। I hope आपको ये छोटी छोटी जो प्रॉपर्टीज है ये क्लियर होगी। ये यदि क्लियर नहीं है तो आप जो अच्छे लेवल के क्वेश्चन है वो आप नहीं कर सकते, ठीक है। तो मैं वही वाली जो लॉग की प्रॉपर्टी, यहाँ पे भी मुझे एक लॉगरिथमिक इनइक्वलिटी दिख रही है और यही इनइक्वलिटी वाली जो प्रॉपर्टी है वो मैं यहाँ पे यूज़ करना चाह रहा हूँ। तो let's use it, okay, so let's see, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया कि जो 16 sine square x plus one है it should be lesser than two to the power two यानी फोर। ओके, एक बार अपन इसी नंबर को यहाँ पर इंटैक्ट रखते हैं, ठीक है। ये क्या है? ये मेरा डोमेन का डेफिनेशन है, ठीक है। अब देखो भाई, अब मुझे निकालना क्या है? निकालना है मुझे इसका रेंज, तो रेंज निकालना है। तो देखो भाई, अब ये लॉग टू है, उसके आर्गुमेंट में भी लॉग है और उसके आर्गुमेंट में ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है जो एक डिनोमिनेटर में बैठा हुआ है। तो अपन सबसे पहले इस फंक्शन को एनालाइज करते हैं <clears throat> कि इसकी वैल्यू कहां से कहां तक <clears throat> very कर रही है। तो let's see, sorry, तो देखो इस तरह की चीज़ों को एनालाइज कैसे कर रहे हैं। यहाँ पे नीचे मुझे साइन स्क्वायर एक्स दिख रहा है, तो सबसे पहले मैं ये देखूंगा कि जो साइन एक्स है उसकी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होती है। तो पूरी दुनिया को पता है कि वो माइनस वन से वन में वेरी करता है। इधर ये साइन स्क्वायर एक्स भी दिख रहा है, तो आप इसका स्क्वायर कर लो, तो जो साइन स्क्वायर एक्स है वो कहाँ से कहाँ हो जाएगा, वो आ जाएगा मेरा जीरो से लेकर के वन के बीच में, क्योंकि स्क्वायर हो गया है। ओके, फिर मैंने इसको सिक्सटीन से मल्टीप्लाई भी कर रखा है, तो पूरी इनइक्वलिटी सिक्सटीन से मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये आ जाएगा जीरो इंटू ये आ जाएगा सिक्सटीन साइन स्क्वायर एक्स, और ये वन से मल्टीप्लाई होगा तो सिक्सटीन प्लस वन है, तो आपका प्लस वन कर रखा है तो पूरी इनइक्वलिटी में प्लस वन होगा। तो यहाँ जीरो प्लस वन की वैल्यू कितनी आ गई, वन लेस देन ये आ जाएगा मेरा sixteen sine square x plus one, और ये आ जाएगा sixteen plus one seventeen. Okay, और अब क्या कर रखा है, अब इसको पूरे को रिवर्स कर रखा है, उसको पूरे को डिनोमिनेटर में ले रखा है। तो I hope आपको ये चीज़ें तो अगेन ये चीज़ें तो आप जब एडवांस का क्वेश्चन कर रहे हैं तो ये चीज़ें आपको क्लियर होगी कि जैसे एक कोई भी ये, ये कोई नंबर ए है, ए ये नंबर यदि वन टू सेवनटीन जा रहा है तो ऑब्वियस बात है कि जो वन अपॉन ए है वो कहाँ जाएगा, ये नंबर रिवर्स हो जाएंगे, तो ये आ जाएगा वन अपॉन सेवनटीन से लेकर के वन तक। अरे हाँ कि ना, तो इसका मतलब हो गया this implies, this implies What this implies 1 upon 16 sine square x plus 1, ये जो वैल्यू है वो कहाँ से कहाँ तक जाएगी, ये जाएगी 1 टू 1 अपॉन 17। अब ये ऊपर देख रहे हैं तो मल्टीप्लाई बाई 4 भी किया हुआ है, तो इस पूरी इनइक्वलिटी को 4 से मल्टीप्लाई कर लो, तो 4 is less than equals to 4 upon 16 plus sine square x, sorry sorry sorry, ये 16 प्लस नहीं है, ये 16 इंटू साइन स्क्वायर एक्स है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा करेक्ट कर देता हूँ ताकि आपको किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो ये आ जाएगा 16 sine square x plus 1 less than is equal to 4 upon 17। ये अंदर वाला जो फंक्शन है उसका बिहेवियर है, अंदर वाला जो ये वैल्यू है, देखो अगेन कूल माइंड से सोचो, ये लॉग, लॉग का आर्गुमेंट एक लॉगरिथमिक फंक्शन और उसका जो आर्गुमेंट है वो एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन डिनोमिनेटर में बैठा है। इसको हमने एनालाइज करते करते हमने ये देख लिया कि ये जो वैल्यू है वो 4 से लेकर के 4 अपॉन सेवनटीन तक जा रही है, 4 से लेकर के 4 अपॉन सेवनटीन तक जा रही है। सॉरी सॉरी हमने यहाँ पे कुछ गड़बड़ कर दिया क्या, वन अपॉन सेवनटीन है ना, ये one upon seventeen to four होगा। यहाँ पे एक थोड़ा सा मिस्टेक हो गया बच्चों, सॉरी फॉर दैट। ये देखो वन अपॉन सेवनटीन होगा ना, तो ये जो वन अपॉन सेवनटीन है, ये जो वन अपॉन सेवनटीन है वो यहाँ आ जाएगा, है ना। देखो भाई ये वन अपॉन सेवनटीन यहाँ आ जाएगा, ये आपका फोर अपॉन सेवनटीन यहाँ आ जाएगा, है ना। तो ये वैल्यू फोर अपॉन सेवनटीन से लेकर के फोर तक जा रही है ना। Sorry for that, I hope वो मेरे लिखने से मिस्टेक हो गया उस टाइम पे। आई होप आपको अब ये क्लिक भाई क्लियर होगा। यदि ए की वैल्यू वन टू सेवनटीन जा रही है तो वन अपॉन ए मेरा वन अपॉन सेवनटीन से वन तक जाएगा। तो सिमिलर सिचुएशन यहाँ पे थी, तो ये हो गया। अब ये जो अंदर वाला फंक्शन है वो मेरा फोर अपॉन सेवनटीन से लेकर के फोर तक जा रहा है, यानी इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू 4 आ रही है। ओके, अब ये लॉग 2 है, बेस 2, ये लॉग का बेस 2 है, बेस 2 है मतलब ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन है। अब मैं थोड़ा सा नेक्स्ट स्लाइड में जाऊंगा, नेक्स्ट स्लाइड नहीं है इसमें, okay one second, I need to insert one slide so that I can explain you better. Okay, so I'll insert a slide, ठीक है, all right, fine, no worries. तो अपन दोबारा वही उसी चीज़ को डिस्कस करते हैं भाई।
अपन क्या बात कर रहे थे? हाँ, अपन यहाँ पर थे। देखो ये log 2 है और उसके अंदर का जो वैल्यू है, देखो भाई log 2 है, उसके जो अंदर का वैल्यू है वो फोर अपॉन सेवनटीन से लेकर के 4 तक वेरी कर रहा है ना, फोर अपॉन सेवनटीन से लेकर के 4 तक वेरी कर रहा है। अब log का बेस 2 है, log का बेस 2 है तो log के ग्राफ याद करो आप, है ना। Log का ग्राफ बच्चों ये भी होता है और log का ग्राफ ये भी होता है। ये जो ग्राफ है ये भी मेरा log x to the base a का है, y is equal to this, और ये ग्राफ भी y is equal to log x to the base a का है। ये ग्राफ कब होता है और ये ग्राफ कब होता है? अब ये ग्राफ तब होता है जब a ग्रेटर देन 1 हो, बेस जब एक से बड़ा हो, और ये ग्राफ कब होता है जब a का वैल्यू 0 और 1 में हो। अब यहाँ पर तो जो बेस है वो 2 है, मतलब ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन है। देखो इसका वैल्यू हमेशा इंक्रीज कर रहा है, negative infinity to positive infinity. तो इसका मतलब ये हुआ कि जब इसका आर्ग्यूमेंट, देखो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि ये मैटर कर जाता है, यहाँ पे 2 लिखा हुआ है, यदि यहाँ पे वैल्यू वन बाई टू होती ना तो ये डिक्रीजिंग फंक्शन होता। तो अब ये log 2 है, वैल्यू फोर बाई सेवनटीन से 4 तक जा रही है, इसका मतलब ये हुआ ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन होगा। तो इंक्रीजिंग फंक्शन है तो इसका मतलब ये इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो 4 पर आएगी, ना कि फोर अपॉन सेवनटीन पर आएगी। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो यदि मुझे इस फंक्शन, इस पूरे के पूरे फंक्शन की ये जो एफ एक्स दिया हुआ है इसकी मुझे मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो वो इसकी मैक्सिमम वैल्यू पे आएगी और इसकी मैक्सिमम वैल्यू 4 है। तो इसका मतलब अब मैं यहाँ से एफ एक्स मैक्सिमम निकाल लेता हूँ। यहाँ से मैं इस पार्ट को तो इरेज कर देता हूँ बच्चों, ये एक्सप्लेन करने के लिए था। अब मैं इसकी, इसमें ये सारी की सारी बातें देखो छुपी हुई है ना, ये सब आपको पता होना चाहिए भाई। ओके, तो अब मुझे निकालना है फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू। तो f x maximum, f x maximum कहाँ होगा? F x maximum will be at, will be at when four upon sixteen sine square x plus one will be equals to four, जब इसकी वैल्यू 4 के बराबर हो जाएगी। तो इसका मतलब यहाँ से हो गया कि जो एफ एक्स मैक्स है, F x max, F x क्या है भाई, ये अपना कितना है 2 है, लॉग 2 है, लॉग 2 और इसके अंदर ये आर्गुमेंट वैल्यू आ जाएगी 4, उसी पॉइंट पर ये सब ज़्यादा होगा। तो यहाँ से आ गया 2, ये आ गया लॉग 2 और यहाँ पे भी लॉग 2 है और ये वैल्यू आप ले लो 4, करेक्ट। तो इसको आप कैलकुलेट कर लो, ये आ गया मेरा 2 लॉग टू, और ये कितना है, ये आपका टू ही है। फोर को आप टू की पावर टू लिख लो, वो वन हो जाएगा, लॉग टू वन हो गया, यानी ये टू आ गया। तो अपने को यहाँ से ये समझ में आ गया कि इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो तो आपने टू निकाल दी भाई। ये देखो आंसर में भी टू दिख रहा है। तो मैक्सिमम वैल्यू निकालने में आपको कोई दिक्कत नहीं है, मैक्सिमम वैल्यू निकालने में आपको किसी भी टाइप का कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखो, अब मिनिमम वैल्यू कैसे निकालें, तो मैक्सिमम वैल्यू तो दो आ गई। Now f x minimum, f x की मिनिमम वैल्यू कैसे निकालें बताओ, देखें भाई मिनिमम वैल्यू कैसे निकालेंगे, एनी आइडियाज? तो देखो अगेन मिनिमम वैल्यू तो आपके इस फंक्शन की डेफिनेशन में ही छुपी हुई है, फंक्शन की जो डेफिनेशन है वहाँ पे भी मिनिमम वैल्यू का क्लू छुपा हुआ है। कैसे देखो, अब ये लॉग के अंदर इनपुट में जा रहा है, लॉग के अंदर ये इनपुट में जा रहा है, तो लॉग के अंदर इनपुट जा रहा है तो इसकी डोमेन क्या आई है, डोमेन आई है कि 16 sine square x plus one should be less than four. ये वैल्यू फोर से छोटी होनी चाहिए, इक्वल टू फोर होने से तो दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि इक्वल टू फोर होने से तो ये पूरा आर्ग्यूमेंट जीरो बन जाएगा, तो जीरो तो इसको लॉग का आर्ग्यूमेंट आपका जीरो कभी हो नहीं सकता, लॉग का आर्ग्यूमेंट आपका कभी भी जीरो हो नहीं सकता, ठीक है। ये पार्ट एक्सप्लेन करने के लिए मुझे ये वाला पोर्शन को रिमूव करना पड़ेगा, तो इस वाले पोर्शन को तो मैं रिमूव कर देता हूँ बच्चों, बिकॉज आपको ये सब तो क्लियर है। आई होप आपका ये सब क्लियर हो गया होगा। ओके, वन सेकेंड, इसमें आपको किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। I feel like there is some technical error, okay leave it, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपन इसी को डिस्कस कर लेंगे। तो देखो इसकी वैल्यू है वो फोर से छोटी होनी चाहिए, यानी कि इसकी वैल्यू फोर से छोटी है ना, ये, ये जो अंदर लिखा हुआ है वो फोर से छोटा, फोर से छोटा यानी फोर माइनस है ना, फोर से थोड़ा सा छोटा। अब फोर से थोड़ा सा छोटा का क्या मतलब है, देखो यानी अपन जानते हैं कि जो log four to the base two है इसकी वैल्यू कितनी आती, टू आती, लेकिन ये जो आर्ग्यूमेंट है वो फोर से थोड़ा सा छोटा है, तो इसका मतलब ये, ये वैल्यू दो से थोड़ी सी छोटी आएगी, है ना, दो से वैल्यू थोड़ी सी छोटी आएगी तो टू माइनस दो से थोड़ी छोटी सी वैल्यू, तो ये वैल्यू लगभग जीरो ही होगी, लेकिन जीरो से थोड़ी सी बड़ी होगी, यानी ये वैल्यू मेरी इफेक्टिवली जीरो प्लस है, मतलब ये जीरो से थोड़ी सी बड़ी है, जीरो से ये वैल्यू थोड़ी सी बड़ी है। अब यदि ये वैल्यू जीरो से मेरी थोड़ी सी बड़ी है तो आप बताओ भाई इसका वैल्यू क्या आना चाहिए, इसका वैल्यू क्या आना चाहिए, अब ये जो पूरा लॉग है, ये लॉग टू लिखा हुआ है मैंने यहाँ पर, और इसका अंदर का जो ये आर्ग्यूमेंट है वो एक्चुअली ज़ीरो प्लस है, यानी ज़ीरो से थोड़ा सा बड़ा है। तो लॉग का ग्राफ तो जानते ही है ना अपन भाई, लॉग का ग्राफ होता है कुछ ऐसा। तो यानी ये इनपुट इसका जब ज़ीरो प्लस होगा तब इसका वैल्यू कहाँ जाएगा, नेगेटिव इन्फिनिटी की तरफ जाएगा। तो इसका मतलब इसका जो मिनिमम वैल्यू है वो एक अनबाउंडेड वैल्यू होगा और वो नेगेटिव इन्फिनिटी को जाएगा। That is why the answer is minus infinity to two. I hope आपको ये आंसर क्लियर होगा। किसी को कोई दिक्कत हो तो आप नीचे जो आपको जो भी कमेंट सेक्शन दिए गए हैं उसमें आप लिखना, अदरवाइज कोई टेंशन नहीं। ठीक है, ये आपके क्लियर हो गया भाई। चलो अगला क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं अपन इसी सीरीज का। And the question is again its own range, है ना। और इस बार जो रेंज है वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का सम लिखा हुआ है, tan inverse x plus one by two sine inverse x. ठीक है, तो अगेन एन इजी क्वेश्चन। तो उससे पहले आपको थोड़ा सा है ना इन फंक्शन का बिहेवियर अपन जान लेते हैं ना। देखो जो भी आपको फंडामेंटल फंक्शन यूज हुआ है उसका बिहेवियर आपको पता होना चाहिए। बिहेवियर मतलब उसका पूरा ग्राफ। आपको देखो जो tan इनवर्स एक्स है उसका ग्राफ मैं यदि एक बार आपके सामने प्लॉट करूं तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा होता है, है ना। ये माइनस पाई बाई टू होता है, ये आपका पाई बाई टू होता है और इसका ये वाला ग्राफ होता है। ठीक है, यहीं पे मैं यदि आपका साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ प्लॉट करूं, साइन इनवर्स एक्स का प्लॉट, इसकी डोमेन होती है माइनस वन से वन और ये वैल्यू जाती है आपकी माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। ठीक है, तो माइनस वन पर ये माइनस पाई बाई टू होता है और वन पर ये पाई बाई टू होता है। तो ये जो प्लॉट है वो कुछ ऐसा होता है, और अब थोड़ा सा यहाँ समझ लेना, ठीक है, इस टाइप का ये प्लॉट होता है। अब देखो दोनों ही फंक्शन, दोनों ही फंक्शन अपनी डोमेन में इंक्रीजिंग फंक्शन है, दोनों ही फंक्शन अपनी डोमेन में इंक्रीजिंग फंक्शन है। ये भी इंक्रीज कर रहा है, देखो minus pi by two to pi by two increase कर रहा है, ये भी minus pi by two to pi by two increase कर रहा है। ओके, इंक्रीजिंग है और अपनी डोमेन में ये कंटिन्यूअस फंक्शन है। कंटिन्यूअस है कि नहीं है? बिल्कुल है। ओके, तो सबसे पहले तो आप इसकी डोमेन ही पता कर लो कि भाई रेंज निकालने के लिए डोमेन सबसे ज़रूरी है, डोमेन के बिना तो आप सोच ही नहीं पाओगे। तो अपने को पता है कि जो डोमेन अपने को निकालनी है, डोमेन ऑफ द फंक्शन, तो जो टेन इनवर्स एक्स है इसकी डोमेन तो क्या होती है आर, ये तो हमेशा ही डिफाइंड है, कोई दिक्कत नहीं है। और जो साइन इनवर्स एक्स है उसकी डोमेन होती है माइनस वन टू वन। अब ये दोनों को मैंने प्लस प्लस करके लिखा है, तो डोमेन ऑफ द फंक्शन क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा इन दोनों का इंटरसेक्शन। तो इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या हो जाएगा, माइनस वन से वन। तो इस पूरे के पूरे फंक्शन की जो रेंज आ गई वो आ गई minus one to one. Okay, minus one to one यदि इसकी रेंज आ गई है, माइनस वन टू वन यदि इसकी रेंज आ गई है बच्चों, तो जब इसकी रेंज माइनस वन टू वन आ गई है तो माइनस वन और वन में तो दोनों ही कंटिन्यूअस है और दोनों ही आपके वेल इंक्रीजिंग फंक्शन है, किसी को भी किसी भी टाइप का कोई टेंशन नहीं है, नहीं है ना। One second, I feel there is some issue with my touch pad, okay no worries. तो अपना जो डोमेन ऑफ द फंक्शन आ गया है, डोमेन ऑफ द फंक्शन आ गया बच्चों अपना माइनस वन से वन। अब माइनस वन कहाँ होगा, माइनस वन यहाँ पे कहीं होगा और इसमें भी वन मेरा यहाँ पे कहीं होगा। तो माइनस वन से वन में दोनों ही इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो दोनों ही इंक्रीजिंग फंक्शन है, इसका मतलब इफेक्टिवली ये फंक्शन भी क्या हो जाएगा, ये फंक्शन भी क्या हो जाएगा, ये भी मेरा एक इंक्रीजिंग फंक्शन हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा भाई। इंक्रीजिंग प्लस इंक्रीजिंग हो रहा है यहाँ पर, ये भी फंक्शन इंक्रीजिंग और ये भी फंक्शन इंक्रीजिंग, इसका मतलब इफेक्टिवली ये पूरा फंक्शन क्या हो गया, इंक्रीजिंग हो गया। और इंक्रीजिंग फंक्शन का मिनिमम वैल्यू क्या होता है, अब ये इंक्रीजिंग भी है और कंटिन्यूअस भी है, तो इसका मतलब उसका जो मिनिमम वैल्यू आएगा वो माइनस वन पे आएगा और मैक्सिमम वैल्यू वन पर आएगा। तो अपने को पता है कि जो एफ एक्स मिनिमम कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा मेरा f of minus one. तो एफ ऑफ माइनस वन निकाल लो, तो एफ ऑफ माइनस वन हो जाएगा मेरा tan inverse minus one plus one by two sine inverse one. तो टेन इनवर्स माइनस वन कितना होता है भाई, minus five by four, minus five by four plus one by two, और साइन इनवर्स वन कितना होता है, पाई बाई टू। तो ये भी है मेरा minus five by four minus का pi by four. One second, one second, I think there is some problem with this answer और व्हाट। हम्म, तो डोमेन आ गया आपका माइनस वन से वन, एफ एक्स का मिनिमम वैल्यू आ गया आपका एफ ऑफ माइनस वन, तो tan inverse of minus one plus sine inverse of minus one होगा ना। यहाँ पर देखो ये हमने गलती कर दी है ना, तभी मैं सोचूं व्हाट इज द प्रॉब्लम, यहाँ पे ये इश्यू है थोड़ा सा, ठीक है बच्चों, ये देखो आप, तो टेन इनवर्स माइनस वन की वैल्यू माइनस फाइव बाई फोर और साइन इनवर्स माइनस वन की वैल्यू माइनस पाई बाई टू, तो ये इफेक्टिवली माइनस पाई बाई टू है। तो ये आ गया मेरा माइनस पाई बाई फोर और माइनस का pi by four, minus minus pi by four कितना आ गया, माइनस का पाई बाई टू, तो ये इसकी मिनिमम वैल्यू आ गई। और सिमिलरली आपको एफ एक्स मैक्सिमम निकालना है, तो एफ एक्स का मैक्सिमम वैल्यू कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा f of plus one, f of minus one नहीं, एफ ऑफ प्लस वन। तो एफ ऑफ प्लस वन कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा tan inverse one plus one by two sine inverse one. Tan inverse one कितना होगा, pi by four plus one by two into pi by two, तो ये आ जाएगा pi by four plus pi by four कितना आ जाएगा, पाई बाई टू। बिकॉज ये पूरा फंक्शन जो है वो इंक्रीजिंग एंड कंटिन्यूअस फंक्शन है, इसका मतलब ये तो इसकी मिनिमम वैल्यू होगी, ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी और भी इसकी सारी वैल्यूज लेगा, because it is a continuous function, that is why This is the answer. समझ गए क्या आप लोग इस बात को? तो आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन क्लियर होंगे। किसी का कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर लिखें। आज के लेक्चर में बस यही, कल से अपन और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के बीच में मैं हाजिर होऊंगा। Thank you so much.